कल बारह अक्टूबर को हम ज़बरदस्त स्टॉक देखेंगे पाँच, जिनको आप ट्रेड कर सकते हैं। सबसे पहले स्टॉक से हम स्टार्ट करते हैं। जो स्टॉक है जोमेटो का है, आप इसमें देख सकते हैं चार्ट पे। ये चार्ट हमने लगाया हुआ है, पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। आप इसमें देख सकते हैं कि मार्केट इसको लगभग तीन दिन से स्टैंड लाइन को फॉलो कर रहा है। तो कल इसको किस प्रकार से आपको ट्रेड करना है बारह अक्टूबर को, तो इसको हम देखते हैं। अगर कल ये जोमेटो का स्टॉक इसी लेवल के आसपास खुलता है स्टैंड लाइन के और सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ निकलता है और या फिर इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करता है, तो आप इस जोमेटो के स्टॉक को बाय कर सकते हैं। और अभी जो इसकी कोई प्राइस चल रही है वो एक सौ नौ रुपये है इसकी। अगर कल ये इसी लेवल के आसपास खुलता है ट्रेंड लाइन के, तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। ये स्टॉक ज़बरदस्त है कल ट्रेड करने के लिए, तो इस स्टॉक को आप ट्रेड कर सकते हैं और आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो जस्ट ट्रेंड लाइन के नीचे होगा। तो इस स्टॉक को आप कुछ इस प्रकार से ट्रेड कर सकते हैं। अब हम देखते हैं अगले स्टॉक को। जो दूसरा स्टॉक है उसका नाम है टाइटन। ये स्टॉक भी ज़बरदस्त है। इसकी जो प्राइस आज है क्लोज हुई है वो बत्तीस सौ बयासी है। अगर ये स्टॉक कल इस लेवल के नीचे की तरफ खुलता है, इस रेजिस्टेंस के नीचे की तरफ खुलता है, तब आप इसको टाइम बिताने के साथ साथ जब ये नीचे की तरफ आए तब आप इसको सेल करके ट्रेड कर सकते हैं। अगर ये स्टॉक कल इस लेवल के आसपास खुले नीचे की तरफ सपोर्ट के पास, तब और टाइम बिताए जब ऊपर की तरफ निकले तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। यह स्टॉक भी ज़बरदस्त है ट्रेड करने के लिए कल के लिए। और जब स्टॉक, अगर ये स्टॉक ऊपर की तरफ ओपन हो तब भी आप जब इसमें रेंज बनेगा और ऊपर की तरफ निकलेगा तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से इस स्टॉक को आप ट्रेड कर सकते हैं। इसमें क्योंकि ये स्टॉक कई दिनों से इस लेवल को सपोर्ट मान रहा है, इस लेवल को रेजिस्टेंस मान रहा है, तो ये इस स्टॉक को ट्रेड करने की मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि आप अच्छा रिटर्न कमाएंगे। अगर स्टॉक को जिस तरीके से मैंने बताया है उन कंडीशंस पे को आप फॉलो करते हैं तो आप ज़रूर अच्छा पैसा कमाएंगे। अब हम अगले स्टॉक की बात करते हैं। ये स्टॉक इंडसइंड बैंक का है। इसमें भी आप देख ये ट्रायंगल पैटर्न में ये स्टॉक ऊपर ऊपर और टाइम ऊपर की चलता है तब आपको देखने को मिलेगा और हो सकता है ये टारगेट मिल जाए चालीस को एक ये हो गया इसको ट्रेड करने का। अगर गैप अप ओपन होता है स्टैंड लाइन के ऊपर ओपन होता है तो, और अगर ये स्टॉक इसी ले, लेवल के आसपास ओपन होता है तो आप इसको इग्नोर कीजिए ट्रेड करने के लिए, क्योंकि इसमें आपको छोटा टारगेट मिलेगा इस लेवल का। अगर ये कल गैप अप ओपन होता है स्टैंड लाइन के और टाइम बिताने के साथ साथ ऊपर की तरफ निकलता है तब आपको ये टारगेट देखने को मिल सकता है। तो कुछ इस प्रकार से इस स्टॉक को आप ट्रेड कर सकते हैं कल के लिए। यह स्टॉक भी आपको रिटर्न दे के जाएगा अगर ये हमारी कंडीशन के ऊपर ओपन होता है तो। अब हम अगले स्टॉक को देखते हैं।
और जो अगला स्टॉक है वो है अंबुजा सीमेंट का। इस स्टॉक में भी आप देख सकते हैं कि हमने इस स्टॉक को आपको पहले बताया था कि पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए ये स्टॉक ज़बरदस्त है। इस स्टॉक को इंट्राडे में कल किस प्रकार से ट्रेड करना है, क्योंकि ये स्टॉक ब्रेकआउट ले चुका है और हो सकता है कि अच्छा मोमेंटम देने को, देखने को मिले इसमें। तो इसका चार्ट हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे लगाते हैं और देखते हैं किस प्रकार से इसको ट्रेड कर सकते हैं कल के लिए। अगर कल ये स्टॉक इस लेवल के ऊपर ओपन हो, इस लेवल के ऊपर ओपन हो, टाइम बताने के साथ साथ ऊपर की तरफ निकले, तब आप इसको बाय करके ट्रेड कर सकते हैं। और अगर इस रेंज के अंदर खुले तब आप इसको ट्रेड ना करें। और अगर इधर पर टाइम बिताता है और टाइम बिताने के साथ ऊपर की तरफ निकलता है तब आप इसको बाय करके इंट्राडे में ट्रेड कर सकते हैं, क्योंकि ये कई दिनों से इस रेंज के अंदर फंसा हुआ था। तो हो सकता है कि दो चार दिन ये अच्छा मोमेंटम दे के जाए, क्योंकि जो आज की कैंडल बनाई है वो भी एक परसेंट डेढ़ परसेंट की बनाई है और उसकी लास्ट डे बनाई थी वो भी अच्छी बनाई थी। तो ये स्टॉक ज़बरदस्त है ट्रेड करने के लिए। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।